जी हाँ, नमस्कार, हार्दिक स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल में नई वीडियो के साथ। जैसा कि आपको पता है कि दिल्ली विधानसभा चुनाव जैसे जैसे नज़दीक आ रहे हैं वैसे वैसे मुकाबला तीनों ही पार्टियों में रोचक होता जा रहा है। जहां आम आदमी पार्टी पहले चुनाव के जो स्टार्टिंग थी उसमें जब उम्मीदवारों की घोषणा हो रही थी तब आम आदमी पार्टी लगातार यही शो कर रही थी, उनकी पार्टी लगभग 50 से प्लस सीटें जीतकर बहुमत प्राप्त कर रही है। लेकिन जिस हिसाब से मतगण मतदान के दिन नज़दीक आ रहे हैं, जैसे जैसे चुनाव नज़दीक आ रहा है, आम आदमी पार्टी और कांग्रेस पार्टी और उसी के साथ साथ बीजेपी तीनों ही पार्टियों में लगता है कांटे की टक्कर बढ़ती जा रही है। वहीं फलोदी सट्टा बाजार के भाव में भी काफ़ी उतार चढ़ाव देखने को मिला। जो सट्टा बाजार का भाव उनतीस एक दो हज़ार बीस का था, उसमें तीनों ही पार्टियों में काफ़ी बदलाव देखने को मिला। जहां आम आदमी पार्टी कमज़ोर स्थिति में पहुंचने को दिखा रहा है, वहीं बीजेपी पार्टी काफ़ी मजबूती के साथ इस चुनाव में जो प्रतिस्पर्धा है देने की तैयारी में है, क्योंकि बीजेपी पार्टी के लगभग सभी सांसद दिल्ली में डेरा डाले हुए हैं और वो अपनी पार्टी की नीतियों के बारे में जनता को अवगत करा रहे हैं। तो दोस्तों, अब हम प्रस्तुत करेंगे आपके सामने फलोदी सट्टा बाजार के भाव के बारे में। दिल्ली विधानसभा चुनाव का तीस तारीख जनवरी तीस जनवरी 2020 का क्या भाव निर्धारित किया गया है। उससे पहले दोस्तों आपसे गुजारिश है कि आप दिल्ली विधानसभा चुनाव की किसी भी न्यूज़ के लिए आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और वहीं कमेंट में आप भी हमें ज़रूर बताएं कि किस पार्टी को कितनी सीट मिल सकती है। वहीं इस वीडियो के अंत में आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा और उसका सही जवाब देने वाले तीन कैंडिडेट को दिनांक ग्यारह एक दो हज़ार तीस को इनाम दिया जाएगा, वो भी पेटीएम गिफ्ट वाउचर के थ्रू। तो दोस्तों अब हम बात करेंगे फलोदी सट्टा बाजार के भाव के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बीजेपी पार्टी की। जी हाँ, BJP Bharatiya Janata party. Bharatiya Janata party जैसे कि ये कॉलम है, ये 28 तारीख का रेट था, ये 29 तारीख का रेट और ये है 30 तारीख का रेट। इसी तरह हम देख सकते हैं 40 से 50 सीट के लिए जहां 28 तारीख को तीन पॉइंट नब्बे रुपये का भाव था, वो 29 तारीख को चार रुपये तेरह पैसे हो गया था। लेकिन उसके बाद 30 तारीख को देखने को मिल रहा है कि उसमें काफ़ी कुछ कमजोरी दिखाई दे रही है और बीजेपी कहीं ना कहीं मजबूत स्थिति में पहुंचना शुरू हो चुकी है।
उसके बाद हम बात कर लेते हैं तीस से चालीस सीट के बारे में। तीस से चालीस सीट के बारे में अट्ठाईस तारीख को जहाँ दो पॉइंट तिरासी पैसे था, वहीं उनतीस तारीख को दो पॉइंट उन्नीस पैसे और तीस तारीख को एक पॉइंट निन्यानवे पैसे। दोस्तों यहाँ देख सकते हो आप, इसमें लगभग बीस पैसे का बढ़ोतरी हुई है, बीस पैसे की कटौती हुई है, जिससे कहीं ना कहीं बीजेपी बहुमत की तरफ दौड़ लगा रही है। जी हाँ, तीस से चालीस सीट के लिए जहाँ बीजेपी को एक पॉइंट निन्यानवे मिल रहा है, वहीं बीस से तीस की बात करें जहाँ दो रुपये इक्कीस पैसे था, वहीं दो रुपये चालीस पैसे था उन्नीस उनतीस तारीख को, लेकिन जो तीस तारीख की बात करें तो वहाँ लगभग तैंतीस पैसे की कटौती हुई है। जी हाँ, दो पॉइंट जीरो सात ये रेट पहुँच चुका है। दोस्तों यहाँ कुछ हमें गलती लग रही है क्योंकि जो टेबल बनाने में थोड़ी सी गलती हुई है। यहाँ पर जो रेट है वो एक पॉइंट सतासी है। जी हाँ, एक पॉइंट सतासी ये पहुँच चुका है जो अभी अभी बीस से तीस सीट के लिए है। वहीं बात कर लेते हैं जीरो से पंद्रह सीट के लिए, जहाँ पहले चालीस पैसे था अट्ठाईस तारीख को, लेकिन उसके बाद उनतीस तारीख को जीरो पॉइंट सत्तावन पैसे हुआ, लेकिन तीस तारीख को एकदम आप देख सकते हो लगभग बाईस पैसे की बढ़ोतरी हुई है, जिसमें मजबूती के साथ बीजेपी सामने आ रही है। इस मजबूती के पीछे सबसे बड़ा राज ये है कि बीजेपी के लगभग सभी मंत्री और जितने भी सांसद हैं वो सब सबने दिल्ली में डेरा डाल रखा है और सभी अपनी पार्टी के लिए कार्य कर रहे हैं। कोई घर घर जाकर वोट मांग रहा है तो कोई रैलियां कर रहा है और कोई रोड शो कर रहा है, जिसके कारण ये स्थिति पैदा होनी शुरू हो चुकी है कि बीजेपी पहले चुनाव में नहीं थी, लेकिन अब जो स्थिति पैदा हो रही है उसमें बीजेपी लगभग दोनों ही पार्टियों को कांटे की टक्कर दे रही है। तो दोस्तों ये था बीजेपी का भाव। अब इसके बात करेंगे हम दूसरी पार्टी के भाव के बारे में। उससे पहले दोस्तों आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को लाइक करके शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। अब दोस्तों इसके बाद बात करते हैं आम आदमी पार्टी के बारे में। जी हाँ, आम आदमी पार्टी जो कि पिछली दो हज़ार जो चौदह से सरकार में थी और अब वो फिर से अपनी सरकार बनाने की कवायद लगा रही है। जहाँ ये भी सीट है, जहाँ ये अट्ठाईस तारीख का भाव है, ये उनतीस का भाव है और ये तीस तारीख का भाव है। जहाँ तीस से चालीस सीट के लिए आप देख सकते हो अट्ठाईस तारीख को जीरो पॉइंट पिचासी पैसे था, वहीं उनतीस तारीख को चौरानवे पैसे हो चुका है और लेकिन तीस तारीख को देख सकते हो आम आदमी पार्टी और कमज़ोर स्थिति में लगभग सात पैसे के नुकसान के साथ सामने आ रही है, जिससे कि जो आम आदमी पार्टी है तीस से चालीस की जो चालीस से पचास की जो सीट की रेंज थी उसमें उसकी कटौती हो रही है।
वहीं दूसरी तरफ दोस्तों हम बात कर लेते हैं तीस से चालीस सीट के लिए। तीस से चालीस सीट के लिए जहां आम आदमी पार्टी का अट्ठाईस तारीख को एक पॉइंट उनतीस था, उनतीस पॉइंट को जो बढ़ोतरी होकर एक पॉइंट इकतालीस हो चुका था, जहां कमज़ोर स्थिति में पहुंची थी, लेकिन तीस से चालीस सीट के लिए यहाँ फिर से मजबूत स्थिति में बैठी है और एक पॉइंट तेईस के साथ लगभग जो आम आदमी पार्टी है वो यहाँ देख सकते हो अठारह के लगभग जो कटौती हुई है, जहां मजबूती दिखा दे रही है। लगभग ये बहुमत की तरफ अग्रसर हो रही है और जो सबसे पहले जो चालीस से पचास सीट में इनका आंकड़ा बहुत ही ज़बरदस्त था, लेकिन जैसे जैसे नज़दीक आ रहा है पार्टी कमज़ोर होती दिखाई दे रही है। वहीं बीस से तीस सीट की बात करें, जहां अट्ठाईस तारीख को दो पॉइंट पिचहत्तर था, उनतीस तारीख को दो पॉइंट छियासठ हो गया और तीस तारीख को ये फिर से दो पॉइंट इक्यावन हो चुका है। यहाँ भी कुछ ना कुछ मजबूती दिखाई दे रही है। यहाँ लगभग लगभग पंद्रह पैसे की मजबूती दिखाई दे रही है। वहीं जीरो से पंद्रह सीट के लिए जहां अट्ठाईस को चार पॉइंट दस था, उनतीस को चार पॉइंट जीरो तीन और तीस को तीन पॉइंट बानवे पहुंच चुका है। तो दोस्तों ये था आम आदमी पार्टी के भाव के बारे में। इसी तरह अब बात करेंगे हम कांग्रेस के भाव के बारे में। इससे पहले दोस्तों हम आपको बता देते हैं कि केजरीवाल लगातार अपनी पार्टी के नेताओं के संपर्क में है और वो रोड शो कर रहे हैं, लोगों से अपील कर रहे हैं कि ये चुनाव अन्य राज्यों से अलग है। यहाँ कार्य वर्सेस देश की सरकार, जो भारत की सरकार है उसके खिलाफ ये चुनाव है। और ये केजरीवाल पहले भी बीजेपी और कांग्रेस के कार्यकर्ताओं से अपील कर चुके हैं कि इस चुनाव में उनका साथ दें, वो विकास देखें और उनका साथ दें। तो दोस्तों ये था आम आदमी पार्टी के भाव के बारे में। अब हम बात करेंगे कांग्रेस के भाव के बारे में। तो दोस्तों दिल्ली में कांग्रेस जहां मजबूत स्थिति में लगातार पहुंचने की कोशिश कर रही है। जी हाँ, जैसे जैसे नज़दीक आ रही है चुनाव रोचक होता जा रहा है। सभी पार्टियां लगभग बराबर की हकदार बनती जा रही है और बहुमत की तरफ अभी तक किसी पार्टी को अग्रसर होते नहीं मिल रहा। जहां आम आदमी पार्टी मजबूती थी लेकिन अब धीरे धीरे कमज़ोर हो रही है। अब कांग्रेस की बात करें, जहां सीट है ये अट्ठाईस तारीख का, ये उनतीस तारीख का और ये तीस तारीख का। जहां चालीस से पचास के लिए जहां अट्ठाईस तारीख को तीन पॉइंट आठ पैसे था, उनतीस तारीख को वही दो पॉइंट छियानवे पैसे और तीस तारीख को फिर से मजबूती के साथ एक पॉइंट इक्यानवे हो गया है। वहीं तीस से चालीस सीट की बात करें, जहां अट्ठाईस तारीख को दो पॉइंट ग्यारह था, उनतीस तारीख को एक पॉइंट तिरानवे और तीस तारीख को एक पॉइंट इक्यासी हो चुका है। तो यहाँ भी देख सकते हो दोस्तों, इस लाइन में कांग्रेस कहीं ना कहीं बहुमत की तरफ अग्रसर हो रही है, जहां आज लगभग आठ पैसे का कम मजबूती के साथ आगे आई है। वहीं बीस से तीस की बात करें, जहाँ एक पॉइंट सैंतीस से अट्ठाईस तारीख को, उनतीस तारीख को एक पॉइंट बाईस और तीस तारीख को एक पॉइंट उन्नीस हो चुका है। जीरो से पंद्रह सीट की बात करें, जहाँ अट्ठाईस तारीख को एक पॉइंट पंद्रह था, उनतीस तारीख को दस पैसे था और तीस तारीख को जीरो पॉइंट आठ पैसे रह चुका है। तो दोस्तों, इसमें आप खुद ही देख सकते हो, जैसे जैसे कांग्रेस पार्टी चुनाव की तरफ मान लो लास्ट डेट आ रही है आठ फरवरी, उस तरफ जैसे जैसे अग्रसर हो रही है, पार्टी मजबूती के साथ आगे बढ़ रही है। इस मजबूती का असर आप इस लाइन में देख सकते हो, तीस से चालीस की सीट में जहां दो पॉइंट ग्यारह, एक पॉइंट तिरानवे और एक पॉइंट इक्यासी। दोस्तों, जब ये लगभग एक के लगभग आ जाएगा, एक से कम आ जाएगा, वहीं से कांग्रेस पार्टी को बहुमत मिलना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों, ये था पूरी डिटेल, जैसे कि हमने आपको बताया कि जहां लगातार कोशिश के बाद कांग्रेस ने अभी अपने बड़े लीडरों को नहीं उतारा है, जैसे ही बड़े लीडरों को उतारेगा ये इस टारगेट तक पहुंच सकती है और फिर से चुनाव में अपनी जो पीछे की पंद्रह साल का जो प्लान था उसको फिर से शुरू कर सकती है। इससे पहले हम आपको बता देते हैं कि कांग्रेस ने भी अपने मुख्यमंत्री चेहरे का ऐलान नहीं किया, लेकिन उससे पहले भी शीला दीक्षित तो जी जो कांग्रेस की सबसे बड़ी लीडर थी और दिल्ली में मुख्यमंत्री रह चुकी है, लेकिन अभी उन्होंने मुख्यमंत्री का ऐलान नहीं किया। तो दोस्तों, आज का सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि शीला दीक्षित जो दिल्ली की मुख्यमंत्री थी, कितने साल तक दिल्ली की मुख्यमंत्री रही, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वहीं वीडियो को लाइक करके शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।